Cross cultural psychology, emotion and inclination to act. हम Cross Cultural Psychology में Emotion के टॉपिक पे काफ़ी सारी बात कर चुके हैं। इमोशंस कौन कौन से होते हैं, उनका एक्सप्रेशन कैसे हैं, और क्या दुनिया भर में लोग इमोशंस को एक ही तरह महसूस करते हैं। मसलन गुस्से में उनकी शक्ल जैसी बनती है, क्या दूसरे कल्चर में भी लोग उसको देख के पहचान लेते हैं कि ये गुस्सा है या डिसगस्ट है या खुशी है या सैडनेस है। तो ये बातें हम डिस्कस कर चुके हैं। फिर ब्रेन में इमोशंस कहाँ पे अराउज़ होती हैं और किस तरह कनेक्टेड हैं, कौन से हिस्से ब्रेन के जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं इमोशंस के अराउज़ल एक्सपीरियंस में। तो ये सारी बातें हम कर चुके हैं। अब हम ये देख रहे हैं कि क्या इमोशंस जो हैं वो हमें एक्शन की तरफ भी लेके जाते हैं, यानी इरादा बनाते हैं हम अपने Emotion की वजह से कुछ करने का। तो Emotion जो है अपनी ने बाय इट्स वेरी नेचर ये एक्शन रेडीनेस में चेंज होता है, ताकि हम अपनी आ, किसी रिलेशनशिप को मेंटेन करना चाह रहे हैं किसी चीज़ से, किसी इंसान से, ऑब्जेक्ट से या इवेंट से। दूसरा, मोटिवेशन और मोटिवेशनल जो हालत है ना वो भी चेंज होती है। आपका जैसा Emotion है उसके हिसाब से आपके मोटिव, आपकी मोटिवेशनल हालत, यानी आप बहुत एनर्जाइज्ड हैं, आप कोई चीज़ अचीव करना चाह रहे हैं, आपको आ, एक Emotion फील हुआ है किसी चीज़ का, उसकी वजह से आपकी कोई मोटिवेशन ऊपर या नीचे गई है, तो ये उस तरह भी कनेक्टेड है, ये भी Emotion ही का एक पहलू है। लेकिन एक्शन ख़ास सिचुएशन में होता है Emotion के तहत। मसलन अगर एक्शन का कोई मौका मौजूद है, कई दफ़ा हम कोई जज्बा महसूस करके रह जाते हैं और आगे नहीं उसके ऊपर कुछ करते, और जब हम कुछ करेंगे तो उसका नतीजा क्या निकलेगा, तो खाली Emotion काफ़ी नहीं है। कई दफ़ा हम रुक इसलिए जाते हैं और Emotion को अमल की तरफ नहीं लेके जाते क्योंकि उसके नतीजे निकलने की हमें फ़िक्र होती है कि इसमें फ़ायदा या नुकसान क्या होगा। फिर रिसोर्सेज क्या अवेलेबल हैं, हो सकता है कि आप किसी इस तरह की जगह पे हो जहाँ आप अपने Emotion पे कोई अमल करेंगे तो कोई सोर्स ही मौजूद नहीं है, कोई रिसोर्स नहीं है इसके ज़रिए आप वो अमल दरामद कर सके। तो हमारे जो सारे जहन में ये सारी कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस और सारी मेमोरी और इर्द गिर्द के माहौल का जायज़ा चल रहा होता है कि हमें इस Emotion को क्या करना है, और कई दफ़ा हम उस Emotion को लेके अपने पास रख के और वहीं रह जाते हैं। सो एक्ट कब होता है, इसको समझने के लिए ये भी ज़रूरी है कि हम ये क्या सोच रहे हैं कि हमारे एक्ट से फ़ायदा क्या होगा। Emotion के तीन हिस्से हैं, हम पहले बात कर चुके हैं कि Emotion में सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस होता है, इसमें मिक्स्ड Emotion भी होते हैं, प्योर भी होते हैं। मसलन प्योर इमोशंस हम डिस्कस कर चुके हैं।
सैडनेस है, जॉय है, एंगर है, फियर है और डिसगस्ट है, सरप्राइज़ है। अब मिक्स्ड भी हो जाते हैं Emotion, मसलन सरप्राइज़ के साथ फियर भी हो सकता है और एंगर के साथ सैडनेस भी हो सकती है कि मैं मुझे गुस्सा भी आ रहा है और गम भी। आपने उर्दू में सुनी होगी एक मिसाल, गम व गुस्सा, इसका मतलब है ये मिक्स्ड Emotion हो गया। फिर फिजियोलॉजिकल अराउजल होता है, हमने देखा कि ब्रेन के किन एरियाज़ में होता है। तो कभी आपको ऐसे महसूस हुआ हो कि एंग्जाइटी के मारे आपके पेट में जैसे मरोड़ उठ रहे हो, अजीब सी ग्रिप सी फील हो रही हो, या आपका दिल जो है वो खौफ के मारे ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा हो? That is what we mean by physiological arousal. और इसके बगैर Emotion नहीं होते, बॉडी के लेवल पे ज़रूर होता है, ब्रेन के लेवल पे ज़रूर एक्शन होता है। आखिरी चीज़ है बिहेवियरल रिस्पॉन्स। अब जो हम लोगों के इमोशंस को इंटरप्रेट करते हैं कि इसकी शक्ल पे क्या चीज़ है, क्या महसूस कर रहा है, हर वक्त हमारे इर्द गिर्द के जो लोग हैं हम उनके इमोशंस के बारे में जज ही कर रहे होते हैं, ये हमसे खुश हैं, ये नाराज़ हैं, ये इस चीज़ को कैसा महसूस कर रहे हैं, आप उनकी शक्ल से पहचान रहे होते हैं, उनके आंखें, उनके अंदाज़, उनकी बॉडी लैंग्वेज। तो हम दूसरों के इमोशंस को कितना समझते हैं, इसको इमोशनल इंटेलिजेंस कहते हैं। और बॉडी लैंग्वेज जो है वो इमोशनल इंटेलिजेंस के साथ मिल के आपको ये समझ देती है कि अगर ये चीज़ नज़र आ रही है ना दूसरे में तो ये महसूस कर रहा होगा। अच्छा, इमोशंस को समझना अपना भी होता है, कई दफ़ा हमारे भी इमोशंस मिक्स्ड होते हैं। ये मैंने आपको पहले भी दिखाई थी कि Emotion से एक्ट कैसे होता है। ये जो बिल्ली है इसके गुस्सा दिलाने वाले कोई बात नहीं हो रही, लेकिन इसके ब्रेन में एक वायर गई है थ्रू ऑल these gadgets, जो ब्रेन का सेंटर है ना, जहाँ से एंगर का Emotion आता है या फियर का आता है, वहाँ पे वो हल्का सा इलेक्ट्रिक करंट दोहराते हैं। तो जब वो करंट दोहराते हैं तो इसकी शक्ल गुस्से वाली बनती है, जो तब बनेगी जब रियल लाइफ में उसको किसी चीज़ के ऊपर गुस्सा आ रहा होगा। जैसे जानवर आपस में लड़ते हैं, बिल्लियाँ बिल्ले अक्सर और बिल्लों पे हमला करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि Inclination To Act उस सेंटर में से आती है, लेकिन वो करना किस तरह है, किस पे करना है, वो सारा आपका सोशल सीन होता है जिसके हिसाब से आप उस पर अमल करते हैं। बड़ा अहम सवाल है, कौन से Emotion से कौन सा एक्शन होता है। मैं एक की मिसाल दे रही हूँ सिर्फ यहाँ पे, बाकी को हमने डिस्कस करना है और इसी पे आपकी असाइनमेंट है आगे चल के, इसलिए उसके आंसर यहाँ नहीं है, लेकिन उसकी डिस्कशन हम करते हैं। अगर आप खुश हैं तो पहली बिहेवियरल रिस्पॉन्स जो है वो स्माइल है, और उसको रिकग्नाइज भी हम इसी तरह करते हैं कि ये खुश होंगे तभी। अब इसकी हम बड़ा अच्छा एक्सपेरिमेंट करते होते हैं क्लासरूम में कि तुम बहुत ही बुरे आदमी हो। You would never see anybody saying that with a smile. मेरा दिल चाहता है तुम्हारा सर तोड़ दूं। नो, यू, आप कोशिश भी करें, आप हैप्पी स्माइल के साथ किसी को ये नहीं कह सकते कि मैं तुम्हारा सर तोड़ना चाहता हूँ। इसका मतलब है कि जॉय के साथ या हैप्पी फेस के साथ एक स्माइल है, और हम इज्यूम ये कर रहे होते हैं कि स्माइल का मतलब है अच्छे जज्बात। फॉरवर्ड मूवमेंट होती है खुशी में, you know, हाथ पांव ज़्यादा हिलते हैं, आप आगे पीछे होते हैं, आप चलते फिरते हैं। सैडनेस में ये मूवमेंट स्लो हो जाती हैं इसमें, और इंक्रीज्ड एनर्जेटिक जेस्चर्स होते हैं। अच्छा, खुशी में गले भी लगाते हैं, खुशी में छलांगे भी लगाते हैं, खुशी में ताली भी बजाते हैं, खुशी में कोई चीज़ दे भी देते हैं, और कई लोग बहुत ज़ोर ज़ोर से आ, जो है वो उछलते कूदते हैं। तो जॉय में जो है कुछ और तरह का एक्शन होता है। अच्छा, जॉय किसी चीज़ के रिलेशन में महसूस हो रहा होता है ना, और एक होता है कि बिला वजह ही आप खुश हैं, ठीक है। अगर किसी खबर की खुशी है तो आप फ़ोन करते हैं, मुबारक देते हैं, शुक्र करते हैं, दो नफल पढ़ते हैं, वगैरह वगैरह। तो आपने देखा कि अंदर खुशी महसूस हुई है, लेकिन उसके ऊपर अमल क्या हो रहा है एक्शन में, वो डिपेंड करता है कि क्या चीज़ थी। अब लव में जो है क्या एक्शन होता है, बहुत आसान एक्सपेरिमेंट है। तसव्वुर करें एक ऐसे चेहरे का जो आपको बहुत प्यारा लगता है, वो आपका बच्चा भी हो सकता है, वो आपका कोई छोटा बहन भाई भी हो सकता है। आमतौर पे बच्चों के साथ हम लव में ये ज़्यादा करते हैं, लेकिन वो आपकी ज़िंदगी का लाइफ पार्टनर या आपको जिससे मोहब्बत है कोई भी हो सकता है। अब उस लव के साथ आप सोचें कि क्या एक्ट होता है, आगे बढ़ना, गले लगाना, हाथ मिलाना। एंगर में क्या होता है? एंगर में यूजली एग्रेशन निकाली जाती है। गम में जिस तरह आप बैठते हैं, जिस तरह की शक्ल बनाते हैं, जो चीज़ आप नहीं करते, आप एक्ट नहीं कर रहे, आप एक्ट से बच रहे हैं। डिस्गस्ट में आमतौर पे आप उस चीज़ से दूर हो जाते हैं जो गंदी लग रही है, बुरी लग रही है, इसकी स्मेल बुरी है, या जिससे आप बचना चाहते हैं। तो action and refraining from action.